Hey everyone, I am Pawan from T C M L and in this video हम आपसे बात करेंगे Hand की मसल्स के ऊपर। और Hand की मसल्स की बात करने से पहले सबसे पहले हम आते हैं फिंगर्स के ऊपर, क्योंकि अगर आपने फिंगर्स को अच्छी तरह से समझ लिया तो Hand की मसल्स आपके लिए बिल्कुल ईजी हो जाएगी। एंड Upper limb के अंदर टोटल फाइव फिंगर्स होती है और आपको यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रही होगी। This is number first finger, second finger, third finger, fourth finger, fifth finger. And इन पांचों फिंगर का स्पेशल नाम होता है, मतलब कि इसे हम क्या बोलेंगे, this is thumb. इसे हम क्या बोलते हैं, इंडेक्स फिंगर। इसे हम क्या बोलते हैं, मिडिल फिंगर। इसे हम क्या बोलते हैं, रिंग फिंगर। इसे हम क्या बोलते हैं, लिटिल फिंगर। और देखिए इन पांचों फिंगर्स के नाम रटने के नहीं हैं, मतलब कि इन पांचों फिंगर्स में से सबसे सेंटर में कौन है, ये वाली। अभी इधर भी दो हो गई, इधर भी दो हो गई, मतलब कि ये सबसे सेंटर में है, यानी कि इसे हम क्या बोलेंगे, मिडिल फिंगर। इसे हम क्या बोलते हैं, रिंग फिंगर। नाम से ही क्लियर है, मतलब कि जब इंगेजमेंट होती है, जब सगाई होती है, तो इसी फिंगर में अंगूठी पहनाई जाती है, इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, रिंग फिंगर। एंड इसे हम क्या बोलते हैं, लिटिल फिंगर। नाम से ही क्लियर है, मतलब कि इन पांचों फिंगर में से सबसे छोटी फिंगर कौन सी है, ये वाली, यानी कि this is little finger. Okay, इसको हमने क्या बोल दिया, थंब। और इसका आपको याद रखना पड़ेगा, this is index finger. Okay, and अब हम आते हैं मसल्स के नेम के ऊपर। और देखिए जब भी आपने Hand की मसल पढ़ी होगी ना, तो आपने दो वर्ड जरूर सुने होंगे। एंड इन दो में से सबसे पहला क्या है, डिजिटोरम, एंड सेकंड वर्ड क्या है, पॉलिसिस। और देखिए जो डिजिटोरम वर्ड होता है ये यूज होता है इन चारों फिंगर के लिए, मतलब कि आपने सुना होगा ना, flexor digitorum superficialis, flexor digitorum profundus. Okay, overall जहां भी आपको डिजिटोरम वर्ड मिले, मतलब कि वो वाली मसल किससे रिलेटेड है, इन चारों फिंगर से रिलेटेड है। एंड सेकंड वर्ड क्या है, पॉलिसिस। मतलब कि जिस भी मसल के अंदर आपको पॉलिसिस वर्ड मिले ना, तो वो वाली मसल किससे रिलेटेड है, हमारे थंब से। मतलब कि थंब का मतलब क्या है, पॉलिसिस। आपने सुना होगा abductor pollicis brevis, flexor pollicis longus. Overall ये सारी मसल किससे रिलेटेड है, हमारे थंब से। ओके, ओवरऑल आपका सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि डिजिटोरम मतलब ये चारों फिंगर्स एंड पॉलिसिस मतलब ओनली थंब। ओके, एंड मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं, और वो क्या है, एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स वाला। और आपने जब एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स की बाउंड्री पढ़ी होगी तो इसकी बाउंड्री के अंदर आपने पढ़े होंगे थ्री मसल के टेंडन। एंड आपने अगर इन तीनों टेंडन के अंदर एक चीज नोटिस की हो तो इन तीनों टेंडन के अंदर क्या आता है, पॉलिसिस वर्ड। आपको साइड में दिखाई दे रहा होगा कि ये तीनों के तीनों मसल के टेंडन क्या बनाते हैं, एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स की बाउंड्री। एंड इन तीनों मसल के टेंडन के अंदर क्या वर्ड आ रहा है, पॉलिसिस। मतलब कि ये तीनों के तीनों टेंडन हमारे थंब से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि मैंने बोला ना यार, डिजिटोरम मतलब ये चारों फिंगर्स, पॉलिसिस मतलब हमारा थंब। ओके, एंड अब हम आते हैं Hand की मसल्स की अदर नेमिंग के ऊपर। और देखिए, जब भी आपने Hand की मसल पढ़ी होगी तो आपने डिजिटी मिनिमी ये वाला वर्ड जरूर सुना होगा। और जिस मसल के अंदर आपको डिजिटी मिनिमी यानी कि डी एम वर्ड मिल रहा है, मतलब कि वो वाली मसल किससे रिलेटेड है, हमारी लिटिल फिंगर से। ओके, एंड आपको यहाँ पर बहुत सारी मसल्स के नाम दिखाई दे रहे होंगे कि abductor digiti minimi, flexor digiti minimi, opponens digiti minimi. Overall इन सभी मसल के अंदर D M digiti minimi word आ रहा है, मतलब कि ये सारी की सारी मसल किससे रिलेटेड है, हमारी लिटिल फिंगर से। एंड अब हम आते हैं नेक्स्ट मसल की नेमिंग के ऊपर, और वो क्या है, इंडिसिस। अरे यार, मैंने आपको बताया था ना कि इस वाली फिंगर का नाम क्या है, इंडेक्स फिंगर, मतलब कि इसके लिए जो भी मसल होगी उसमें क्या नाम आएगा, इंडिसिस। एंड आप एक मसल पढ़ते हो जिसका नाम क्या है, एक्सटेंसर इंडिसिस यानी कि ई आई, मतलब कि इस मसल के नाम में आ रहा है इंडिसिस, मतलब कि ये वाली मसल किससे रिलेटेड है, हमारी इंडेक्स फिंगर से। ओके, तो ओवरऑल मैंने यहाँ पर टोटल चार नेमिंग की बात की। सबसे पहले मैंने बात की डिजिटोरम, then मैंने बात की पॉलिसिस, उसके बाद मैंने बात की डिजिटी मिनिमी, उसके बाद मैंने बात की इंडिसिस। ओके, एंड सबसे पहले क्या था, डिजिटोरम। डिजिटोरम मतलब इन चारों फिंगर्स के लिए। सेकंड नंबर पे क्या बात की, पॉलिसिस, मतलब this is for thumb. Third number पे क्या बात की, डिजिटी मिनिमी, यानी कि this is for little finger. And fourth number पे क्या बात की, इंडिसिस, यानी कि this is for index finger. Okay, and आज की जो वीडियो है वो यहीं पर फिनिश होती है। और आपको वीडियो में अगर दम लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। And bye.